देखिए Am, is, are, was and were, ये जो Translation है, देखिए मैंने आपसे कहा था कि अगले तीन वीडियो, अगले तीन महीने में हम आपको ग्रामर और Translation से जो रिलेटेड वीडियोस हैं वो मैं आपका कंप्लीट करा दूंगा, और एक यूनिक कुछ अलग अंदाज में, क्योंकि हमारे चैनल पर वीडियोस आपको बिल्कुल अलग अंदाज में मिल, मिला होगा। सारे चैप्टर वाइज सारे चैप्टर को मैंने पढ़ाया है, आपने देखा होगा, तो सबसे अलग आपको मिला कि नहीं? तो ये ज़रूर पक्का वीडियो, ये वीडियो भी आपको सबसे अलग मिलता है, मिलेगा, पक्का मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे पहला है मैं स्वस्थ और खुश हूँ। आप लोगों ने बनाया होगा जैसे मैं स्वस्थ हूँ, तो इसका क्या बनाते हैं? I am healthy. अब Am, is और आर किसके साथ लगता है ये तो बताने की जरूरत नहीं है। आई के साथ सिर्फ एम लगता है और इज जो है वो सिर्फ थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ लगता है। Third person singular number, third person singular number क्या होता है? देखिए आई, वी और यू, इसको छोड़ के दुनिया में जितने भी वर्ड्स हैं, बा-, बाकी जो भी वर्ड सब्जेक्ट के रूप में यूज किए जाएंगे उसको हम लोग बोलेंगे थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन बोलेंगे, ठीक है। और उसमें जो एक रहेगा वो थर्ड पर्सन सिंगुलर होगा और एक से ज्यादा रहेगा तो थर्ड पर्सन प्लूरल होगा। जैसे he, she, it, Ram, my brother, my father, ये सारे जो वर्ड्स हैं ये थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में, और प्लूरल नंबर हो जाएंगे they, boys, girls, Ram and Shyam, ये जो सारे हैं ये सब थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर होंगे। तो आई, वी और यू, इस तीनों को छोड़ करके, बस इतना ध्यान रखना है, इस तीनों को छोड़ के जो भी बचेगा वो थर्ड पर्सन है, एक रहेगा तो सिंगुलर नंबर और इसके साथ हम लोग लगाएंगे इज और पास्ट टाइम में इसके साथ लगाएंगे was. बाकी प्लूरल नंबर के साथ आर लगाएंगे प्रेजेंट टाइम में और पास्ट टाइम में वेयर लगाएंगे। यू के साथ वेयर लगता है और प्रेजेंट टाइम में आर लगता है और पास्ट टाइम में वेयर लगता है। वी के साथ आर लगता है प्रेजेंट टाइम में और पास्ट टाइम में वेयर लगता है, ठीक है। मतलब इज जो है वो सिर्फ थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ इज और was का यूज हम करते हैं। क्लियर है? चलिए अब बनाते हैं। मैं स्वस्थ हूं, इसका क्या होगा? देखिए मैं, आई, आई के साथ क्या लगेगा? एम। अब यहां पर क्या लिखा हुआ है? स्वस्थ और खुश, तो स्वस्थ का होता है हेल्दी एंड खुश का होता है हैप्पी। ठीक, अगर यहाँ पर मैं प्रेजेंट टाइम को हटा दूं, एम को हटा दूं और यहाँ पर अगर मैं लिख दूं was, तो ये क्या बन गया, मैं स्वस्थ और खुश था। ठीक, देखिए जितने भी सेंटेंस आप बनाएंगे इंग्लिश में वो सारे के सारे सेंटेंसेस जो होंगे वो छह टाइप के बना सकते हैं आप। छह टाइप के सेंटेंसेस हम बनाएंगे। देखिए मैं दिखा रहा हूं आपको। पहला सेंटेंस जो होता है वो होता है अफर्मेटिव सेंटेंस। अफर्मेटिव सेंटेंस का मतलब हो गया I am healthy and happy. दूसरा होता है निगेटिव सेंटेंस। इसमें क्या करना है, जो हेल्पिंग वर्ब है उसके बगल में नोट लगा देना है बस, I am not healthy and happy. Clear है? आप इस एम और नोट को प्लस भी कर सकते हैं, जोड़ के भी बोल सकते हैं, तब बोलेंगे aren't, I aren't healthy and happy. Clear है? तीसरा जो सेंटेंस है वो है इंटरोगेट, इंटरोगेटिव सेंटेंस या इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्या करना है, ये जो अफर्मेटिव सेंटेंस है इसका जो हेल्पिंग वर्ब है उसको शुरू में डाल दो, बस इतना ही करना है। मतलब ये एम यहाँ से हटा के यहाँ लिख दो तो ये क्या हो जाएगा, एम यहाँ पे लिख दिया तो हो गया am I healthy and happy, am I healthy and happy. क्या मैं स्वस्थ और खुश हूं, ये प्रश्न पूछने वाला हो गया। चौथा है negative interrogative, negative interrogative sentence, मतलब क्या मैं स्वस्थ और खुश नहीं हूं, ये क्वेश्चन करने वाला नोट लगा के। तो यहां पर कुछ नहीं करना है, इसका जो हेल्पिंग वर्ब है ये शुरू में डाल दो, am I not healthy and happy. ये निगेटिव सेंटेंस का जो हेल्पिंग वर्ब है ये स्टार्टिंग में डाल देंगे, ये यहाँ पे आ जाएगा तो क्या बन जाएगा, एम यहाँ पे आ गया, आई नॉट हेल्दी, ऐसे टिक लगा देते हैं, healthy and happy, interrogative sign. Clear है? चौथा होता है डब्ल्यू एच सेंटेंस। हर एक Translation को, यहाँ पर जितने भी Translation है उसको मैं आपको छह तरीके से प्रेजेंट टाइम में और छह तरीके से पास्ट टाइम में ब-, ब-, बना करके दिखाऊंगा। और अगर आपको बन रहा है या आपको बन जाएगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए या टेलीग्राम पर, टेलीग्राम पर ग्रुप है tutorial planet का, उस ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए और बना बना के आप वहां पर दीजिएगा, मैं आपका चेक कर दूंगा। ठीक है, डब्ल्यू एच सेंटेंस में क्या होता है कि ये जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस, इसके स्टार्टिंग में कोई डब्ल्यू एच वर्ड लगा दीजिए। डब्ल्यू एच वर्ड का मतलब क्या होता है? व्हाट, क्या, वाई, क्यों, हु, कौन, होम, किनको या किसे, विच मतलब कौन, व्हेन मतलब कब, हुज मतलब किसका, वेयर मतलब कहाँ, हाउ मतलब कैसे। ये सारे जो वर्ड्स हैं ये डब्ल्यू एच वर्ड्स हैं, क्योंकि सब में डब्ल्यू एच लिखा हुआ है। ठीक, तो मैं कैसे स्वस्थ और खुश नहीं हूँ, मैं क्यों स्वस्थ और खुश नहीं हूँ, इस तरीके के अगर प्रश्न करना होगा, मतलब कैसे, क्यों, कौन, कहाँ लगा करके, तो उसमें बस इंट्रोगेटिव सेंटेंस के स्टार्टिंग में लगा दीजिए। जैसे मैं कैसे खुश और स्वस्थ और खुश नहीं हूँ, तो ये कैसे मतलब हाउ, ये हाउ जो है उठा करके इंट्रोगेटिव के शुरू में यहाँ पे लिख देंगे, तो क्या हो जाएगा, how am I healthy and happy, how am I healthy and happy, मैं कैसे स्वस्थ और खुश नहीं हूँ। और छठा होता है डब्ल्यू एच निगेटिव सेंटेंस, मतलब ये कि मैं कैसे, निगेटिव सेंटेंस, मैं कैसे, मैं कैसे स्वस्थ और खुश नहीं हूँ, मैं क्यों स्वस्थ और खुश नहीं हूँ, इस तरीके से अगर आप, आप बोलना चाहते हैं तो उसमें कुछ नहीं करना है। ये जो डब्ल्यू एच, ये जो निगेटिव सेंटेंस था, निगेटिव इंट्रोगेटिव, इसके स्टार्टिंग में लगा दीजिए W H. How am I not healthy and happy, how am I not healthy and happy. Clear है? मतलब ये कि यहाँ पर पंद्रह सेंटेंस नहीं है, पंद्रह Translation नहीं है, यहाँ पर पंद्रह और ये सबका छः छः बनाएंगे तो नब्बे Translation हुआ, और ये तो प्रेजेंट टाइम में हो गया। अब सब में was were लगा देंगे तो फिर सबका नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी Translation हम बना सकते हैं इससे। जैसे देखा आपने एक का किस तरीके से मैंने ये छह टाइप का बनाया, ठीक। अब आप देखिए दूसरे नंबर का कैसे बनाते हैं। दूसरा है तुम उदास हो किंतु निराश नहीं। देखिए you are sad, तुम उदास हो, तुम उदास हो, किंतु, किंतु का मतलब होता है बट, बट not disappointed, निराश का होता है डिसअपॉइंटेड। देखिए ये दो सेंटेंस था इसमें, तुम उदास हो, तुम निराश नहीं हो। देखिए यहाँ पर मैं आपको एक और ग्रामर, ग्रामर का रूल मैं बता रहा हूँ। ये दरअसल जो है एक्चुअली ये दो सेंटेंस है। एक है तुम उदास हो, you are, you are sad, और एक सेंटेंस है you are not disappointed. देखिए दरअसल ये दो सेंटेंस है, you are sad, you are not disappointed. तुम सैड हो, तुम उदास हो, तुम निराश नहीं हो। तो मतलब क्या हुआ, तुम उदास हो लेकिन निराश नहीं हो। ये दो सेंटेंस को शॉर्ट करके, छोटा करके, एक में जोड़ करके ये बनाया गया है। मतलब ये कि जब दो सेंटेंस एक दूसरे से मेल खाते हो, इसका विपरीत, इसका उल्टा ये है, तब हम लोग कंजंक्शन का यूज करके दोनों सेंटेंस को जोड़ देते हैं। ठीक, तो यहाँ पर सब्जेक्ट और वर्ब जो है इसको रिपीट करने का जरूरत नहीं है और इसके बदले में हम सीधा कंजंक्शन बट का यूज करते हैं। तो ये देखिए ये सेंट-, ये सेंटेंस बन गया you are sad but not disappointed. Clear है? इस सेंटेंस का हम छह तरीके से नहीं चेंज कर सकते हैं, आप लोग चेंज करके देख लीजिए। नहीं और क्या लगा के कुछ सूट नहीं करेगा तो सूट नहीं करेगा तो छोड़ देते हैं। आगे देखते हैं क्या है। लिखा हुआ है मीरा बहुत जिद्दी है, तो इसका हो जाएगा Meera is very obstinate. Obstinate का मतलब होता है जिद्दी। अब इसका आप छह तरीके से बना के दिखाइए। पहला मैंने ये क्या है, अफर्मेटिव सेंटेंस, इसका निगेटिव क्या होगा, मैंने आपको बताया था, सीधा हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट लगा देंगे। Meera is not very obstinate, Meera बहुत जिद्दी नहीं है। अगर आपका इसको इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना होगा तो बना लेंगे ऐसे, यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब को यहाँ पे डाल दो, is Meera very obstinate, क्या मीरा बहुत जिद्दी है। Is Meera not very obstinate, क्या मीरा बहुत जिद्दी नहीं है। How is Meera very obstinate, Meera बहुत जिद्दी कैसे है। या why is Meera very obstinate, Meera बहुत जिद्दी क्यों है। या मीरा बहुत जिद्दी कैसे नहीं है, तो यहाँ पे नोट लगा, लगा रहेगा। और why is Meera not very obstinate, clear है। यहाँ पर आप इसको पास्ट टाइम में यूज कर सकते हैं, मीरा के साथ वाज लगेगा, मतलब ये अगर पास्ट टाइम में बनाना चाहे तो ये बन जाएगा Meera was very obstinate, Meera बहुत जिद्दी थी। Meera was not very obstinate, Meera बहुत जिद्दी नहीं थी। Was Meera very obstinate, क्या मीरा बहुत जिद्दी थी। Was Meera not very obstinate, क्या मीरा बहुत जिद्दी नहीं थी। Why was Meera very obstinate, Meera बहुत जिद्दी क्यों थी। Why was Meera not very obstinate, Meera बहुत जिद्दी क्यों नहीं थी। क्लियर है। यहाँ भी हम लोग वाज, ये आर के बदले में हम लोग वेयर लगा सकते हैं। You were sad but not disappointed, तुम उदास थे किंतु निराश नहीं। क्लियर है। अब देखिए ये क्या है, हम लोग हमेशा खुश हैं, खुश हैं। We are always हैप्पी, हमेशा का होता है always. We are always happy, हम लोग हमेशा खुश थे, तो यहाँ पे बस वेयर लगा देना है। We were always happy, इसको आप वर भी पढ़ सकते हैं, we were always happy. Clear है? ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। अब इसका छह टाइप से कैसे बनाएंगे? पहला है निगेटिव बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट लगा दो। We are not always happy, we were not always happy, हम लोग हमेशा खुश नहीं थे। और अगर इसको इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना है, क्या हम लोग हमेशा खुश हैं, तो यहाँ पे आर लगा देंगे, या पा, पास्ट में बनाना होगा तो वेयर लगा देंगे। ठीक, निगेटिव इंट्रोगेटिव बनाना है, क्या हम लोग हमेशा खुश नहीं थे, तो यहाँ पे नोट लगा दो, हो गया। लास्ट में इंट्रोगेटिव साइन देना है। हम लोग हमेशा क्यों खुश थे, तो बस वाई लगा देंगे, या क्यों खुश हैं, हम लोग हमेशा कैसे खुश हैं, तो हाउ लगा देंगे, हो गया। और नहीं है तो नोट यहाँ पे रहेगा। तो इस तरीके से छह टाइप का Translation आप बना सकते हैं। अगला है वे लोग अमीर हैं किंतु बेईमान हैं। इसमें भी दो सेंटेंस है, वे लोग अमीर हैं और वे लोग बेईमान हैं। देखिए क्या है, वे लोग अमीर हैं, they are rich, पहला सेंटेंस, और दूसरा है वे लोग बेईमान हैं, they are dishonest. ठीक, मैंने क्या कहा था, अगर सेम रहेगा, सेम मिल रहा है, तो इस सेंटेंस को जोड़ने के लिए हम क्या करेंगे, अगले सेंटेंस का हटा देंगे, सब्जेक्ट और वर्ब सीधा लगा देंगे बट, ये हो गया। You are rich but dishonest, मतलब अगर इसका अपोजिट पता चल रहा है कि ऐसा है लेकिन ऐसा है, ऐसा है लेकिन ऐसा है, तब दो सेंटेंस दिया रहेगा उसको पढ़ के, तो उस सेंटेंस को आप कंबाइन कर सकते हैं। पहले एग्जाम में पूछा जाता था सेंटेंस को कंबाइन करना, अभी भी पूछा जाता है। तो दो सेंटेंस को कंबाइन करने ये वो भी हो गया कि they are rich but dishonest. अब इसको आप छह टाइप से बना सकते हैं। ठीक, they are not rich but dishonest, वे लोग अमीर नहीं है लेकिन बेईमान है। उसके बाद यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट लगा देंगे तो निगेटिव बन जाएगा। इसका इंट्रोगेटिव क्या होता है कि बस यहाँ से हेल्पिंग वर्ब हटा दो और यहाँ पे डाल दो, ये बन गया interrogative sentence. Are they rich but dishonest, क्या वे लोग अमीर हैं लेकिन बेईमान हैं। इस तरीके से बना सकते हैं छह टाइप से। ठीक, तो हर एक सेंटेंस का मैं बताऊंगा नहीं क्या हो गया इसका, ये देखिए they are rich but dishonest, और पास्ट में बनाना होगा तो वेयर लगा देंगे, जिसके साथ आर लगता है उसके साथ वेयर लगता है। वह गोरी है पर किंतु सुंदर नहीं है, इसमें भी दो सेंटेंस है। She is fair ठीक, और यह है she is not beautiful, वह गोरी है, वह सुंदर नहीं है। इसमें भी सेम है, इसका उल्टा है। तो अगले सेंटेंस का सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब हटा देंगे, लिख देंगे बट। ये बन गया इसका कि वह गोरी है किंतु सुंदर नहीं है, she is fair but not beautiful. Clear है? इसका छह टाइप से आप बना सकते हैं, और अगर नहीं सूट कर रहा है, नहीं बन रहा है तो छोड़ दीजिए, हो गया। पास्ट टाइम में बनाना होगा तो इसके बदले में आप वाज लगा सकते हैं। She was fair but not beautiful, वह गोरी थी लेकिन सुंदर नहीं थी। अगला, सीता मोटी है पर सुंदर है। ये इसमें भी दो सेंटेंस है। सीता मोटी है, Sita is fat, full stop. और दूसरा है सीता सुंदर है, सीता इज ब्यूटीफुल। ये देखिए, ये सेम सेम लग रहा है, इसका उल्टा मोटी है लेकिन सुंदर है। तो अगले सेंटेंस का सब्जेक्ट और वर्ब हटा देंगे और यहाँ पे दे देंगे but. Sita is fat but beautiful, Sita मोटी है लेकिन सुंदर है, हो गया। आगे देखिए, सुनील पागल और बीमार है। तो ये तो सिंपल सा है, सुनील, देखिए ध्यान से, सुनील इज, सुनील है, पहले सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद इज एम आर या was were जो भी है। सुनील पागल और बीमार था, तो यहाँ पे सुनील के साथ क्या लगेगा, वाज लगा देंगे। पागल और बीमार, तो पागल और बीमार, तो पागल का होता है मैड, और का हो गया एंड, और बीमार का हो गया ill. Sunil is mad and ill, Sunil पागल और बीमार है। ये हो गया अफर्मेटिव सेंटेंस। इसको आप छह टाइप में आराम से चेंज कर सकते हैं। Sunil is not mad and ill, is Sunil mad and ill, क्या सुनील पागल और बीमार है। Is Sunil not mad and ill, क्या सुनील पागल और बीमार नहीं है। Why is Sunil mad and ill, Sunil क्यों पागल और बीमार है। और why is Sunil not mad and ill, Sunil पागल और बीमार क्यों नहीं है या कैसे नहीं है, वो डब्ल्यू एच वर्ड लगाने से क्लियर हो जाएगा। अगला है रानी चालाक और साहसी है, तो रानी इज क्लेवर, और चालाक और साहसी थी तो वाज लगा देंगे। बस इज एम आर और was were में इतना ही डिफरेंस है। क्लेवर, चालाक और साहसी का होता है बोल्ड, बोल्ड भी होता है या करेजियस भी होता है, करेजियस, ठीक। तो रानी इज, आप इसको छह टाइप में चेंज कर सकते हैं। Rani is not clever and bold, is Rani clever and bold, is Rani not clever and bold, how is Rani clever and bold, how is Rani not clever and bold. Clear है? इस देखिए, आप जितना भी Translation यहाँ पे दिया हुआ है या जो भी Translation आप बनाते हैं, हर Translation को अगर पॉसिबल है तो आप उसको छह टाइप से चेंज कीजिए। अगर आप करते हैं ऐसा तो आपका Translation बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है वह आलसी और मूर्ख है। देखिए he is subject और उसके बाद helping verb is am are या was were. ये जो है, ये जो है, इसे हेल्पिंग वर्ब भी कहा जाता है और ये एक्सुलरी वर्ब भी है, एक्सुलरी वर्ब। क्लियर है? हाँ, देखिए he is आलसी और मूर्ख, तो आलसी का हो जाएगा लेजी या आइडल भी होता है, एंड फुलिश का, मूर्ख का हो जाएगा फुलिश या स्टूपिड भी होता है। ठीक, तो he is lazy and foolish या he is lazy and stupid, दोनों में से जो आपको बोलने का इच्छा है आप बोल सकते हैं। इसको आप छह टाइप से चेंज कर सकते हैं। He is not lazy and foolish, is he lazy and foolish, इस तरीके से। अब आप, अब आपके समझ में आ गया होगा। आगे है राजू तेज किंतु ईर्ष्यालु है, इसमें दो सेंटेंस क्लियर है, तो अब मैं वैसे नहीं बताऊंगा, सीधा देखिए राजू ये सब्जेक्ट हो गया, इसके साथ helping verb is am are was were क्या लगेगा, तो सबसे पहले देखिए ये प्रेजेंट टाइम में है तो राजू के साथ इज लगेगा, पास्ट टाइम में रहता था, था लिखा रहता तो वाज लगा देते। तेज, तेज का क्या होगा, इंटेलिजेंट, बट लेकिन, बट मतलब होता है लेकिन, किंतु, परंतु, सब। ईर्ष्यालु, ईर्ष्यालु का होता है जेलस। क्लियर है? उसके बाद देखिए इसको आप छह टाइप से बना सकते हैं। Raju is not intelligent but jealous, Raju suit नहीं कर रहा है तो छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आगे क्या है, तुम दोषी या निर्दोष हो, तुम दोषी या निर्दोष हो, you are दोषी, गिल्टी, और, और मतलब होता है या, निर्दोष का होता है इनोसेंट, तो यहां पे हो जाएगा innocent, you are guilty और इनोसेंट। ये भी दो सेंटेंस के मिलने से बना है। पहला है तुम दोषी हो, you are guilty, और दूसरा है तुम मासूम हो, इनोसेंट हो, you are innocent.
ठीक, इसमें क्या है, you are guilty you are innocent, एक ही आदमी दो दो चीज है। ठीक, तो अगर इसमें ये रहे कि एक ही आदमी दो है और इसका अपोजिट नहीं है, उसमें क्या था, अपोजिट था, तो अपोजिट था तो हमने बट लगाया, और अगर अपोजिट नहीं है, ये सेम सेम पता चल रहा है, तो यहाँ पर हम लोग इसको हटा के लगा देंगे और, तुम दोषी हो, तुम इनोसेंट हो। ठीक, तो यू आर गिल्टी और इनोसेंट, तुम दोषी हो या इनोसेंट हो। उसके बाद है दीपक और सोनू भाग्यशाली हैं, तो दीपक और सोनू तो हो जाएगा दीपक एंड सोनू। ध्यान से देखिए, ये थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर है, दो लोग हो गए, तो दो लोग हो गए तो क्या लगेगा, पास्ट रहेगा तो वेयर लगेगा और प्रेजेंट रहेगा तो आर लगेगा। तो ये प्रेजेंट टाइम है तो आर लगा दिए। अगर यहीं पे लिखा रहता थे, दीपक और सोनू भाग्यशाली थे, तो यहाँ पर वेयर लगता। ठीक, क्या थे, भाग्यशाली का होता है lucky, L U C K Y. Clear है? छह टाइप से बना सकते हैं। Deepak and Sonu were not या are not lucky, are Deepak and Sonu lucky, are Deepak and Sonu not lucky, how are Deepak and Sonu lucky, how are Deepak and Sonu not lucky. ये देखिए क्या है, रोहित आलसी है किंतु उसकी बहन चुस्त है, तो रो, रोहित आलसी है, इसका पहले बनाते हैं, रोहित इज लेजी बट, लेकिन उसकी बहन, उसकी बहन का होगा हिज सिस्टर, उसकी बहन, और इसके साथ वर्ब लगाओ, उसकी बहन सिंगुलर नंबर में है तो इज लगेगा, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, एक ही बहन है, यहीं पर सिस्टर्स रहता, बहनें रहता, तब आर लगा देते वहां पर। चुस्त, चुस्त का मतलब होता है फुर्तीला, मतलब एक्टिव हो गया। Rohit is lazy but his sister is active. उसके बाद क्या है, मनुष्य मरणशील है, मतलब मनुष्य मर जाता है, मरने का गुण है मनुष्य में, तो मनुष्य का हो जाएगा मैन इज, और मरणशील का होता है मॉर्टल, और जो कभी नहीं मरता है, जो अमर है, उसको बोलते हैं इमॉर्टल। इसके पहले इम लगा देंगे, जैसे God is immortal, God is immortal, भगवान अमरणशील है, अमर है। ठीक है, man is not mortal, is man mortal, is man not mortal, how is man mortal, how is man not mortal. इस तरीके से आप छह टाइप से सेंटेंस को बना सकते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा कि ये पंद्रह सेंटेंस नहीं बल्कि ये 180 सेंटेंस है। ठीक, इज एम आर और was were से रिलेटेड ये सबसे इजी Translation थे। बहुत भारी भारी Translation का वीडियो, दो वीडियो और मैं बनाऊंगा इस पर, उसके बाद फिर दूसरा टॉपिक पर पढ़ेंगे, Translation बनाएंगे। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you so much, bye bye, take care.